हेलो मेरे प्यारे चटोरों, कैसे हो? अरे भाई मैं तो बहुत चटोरी हो गई हूँ इस सर्दियों में। डेली ऐसा लगता है कि भाई कुछ नया बनाया जाए, कुछ नया बनाया जाए, और कुछ नए के साथ अगर सिरके वाली प्याज ना होना, मज़ा नहीं आता। तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए वही प्याज, सिरके वाली प्याज, जिसको किसी भी खाने के साथ आप खाएंगे ना, उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाना है। और टेस्ट के साथ साथ अरे वाह, सर्दियों में खाओ, मज़ा आ जाना है, बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। इसमें हमने गाइस ले लिए हैं छोटी छोटी सी प्याज। आप जितनी छोटी प्याज लेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है ये टेस्ट इनका। और अब हमने अपने आंगन की हमारी छोटी सी बागवानी है, वहाँ पे बहुत ही खूबसूरत सी प्यारी प्यारी सी मिर्च आ गई हैं। तो चलिए अब हम यहाँ से मिर्च तोड़ते हैं। और गाइस यू कांट बिलीव, अगर घर पे कुछ फल और सब्जियाँ लगे हुए हों और उन्हें तुरंत तोड़कर बनाना और उनका टेस्ट हम्म, यम, मतलब अल्टीमेट है। इतनी फ्रेश हैं कि इनके ऊपर इनका जो फूल है ना, आप देखिए कि फूल भी इतना ताज़ा ताज़ा है कि मज़ा आ रहा है बहुत। चलिए अब हम कुछ ग्रीन चिली भी तोड़ लेते हैं अपने आंगन से। ये देखिए हमने कुछ ग्रीन चिली तोड़ ली हैं। और अब हमने अपनी प्याज को अच्छे से छील लिया है, वॉश कर लिया है। अब हम इसमें बीच में देखिए इस तरीके से कट लगाएंगे ताकि जो सिरका या विनेगर हम जो डाल रहे हैं वो अंदर तक उसके कौर में चला जाए। हमने अपनी सारी प्याज को इसी तरीके से कट कर लिया है। और अब हम लेंगे बीट रूट, बीट रूट यानी कि चुकंदर। तो गाइस सर्दियों में तो वैसे भी इतना फ्रेश मिलता है मार्केट में, तो आप इसके छोटे-छोटे से पीसेस कर लीजिए और बाउल में डाल दीजिए। बस अब क्या करना है, अब आपको बड़ी चम्मच चीनी लेनी है। चलो जी, आप ज़्यादा मीठा है तो थोड़ा सा और डाल देते हैं। ये हमने डाल दिया है वाइट सॉल्ट। और उसके बाद हमने जो फ्रेश ग्रीन चिली ली थी, तो अब हम इनके डंठल तोड़ लेंगे और इनको एज इट इज़, आप चाहें तो कट लगा सकते हैं, कोई ये आपकी चॉइस है, बट मुझे ऐसे ही अच्छी लगती हैं तो मैंने ऐसे ही डाल दी हैं।
अब गाइस हम इसमें एक कप के करीब सिरका लेंगे। ये देखिए हमने वाइट विनेगर यूज़ कर रहे हैं और अपने बाउल में इसे डाल देते हैं। बस भाई मुंह में पानी आने लगा होगा आपके तो। चलिए विनेगर डालने के बाद एक कटोरी के करीब हम इसमें वाटर ऐड कर देंगे और वाटर ऐड करने के बाद आपको इसे मिक्स करना है। और दोस्तों जब तक मिक्स करना है जब तक ये जो हमने शुगर इसमें डाली है ना वो अच्छे से डिज़ोल्व ना हो जाए। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अरे वाह, कलर भी कितना लाजवाब आने वाला है, बहुत ही अल्टीमेट। और पता है दोस्तों, ये जो छोटी-छोटी सी चीज़ें होती है ना खाने के साथ, जैसे कि चटनी और अचार, पापड़, सिरके वाली मिर्च या सिरके वाली प्याज, ये हमारे खाने को ना बेहद खूबसूरत बना देती हैं, बेहद खूबसूरत। उनका टेस्ट लाजवाब है, उनको देखते ही खाने का मन करता है। तो गाइस अगर आपके घर में छोटा कोई फंक्शन है या आप घर में एक छोटा सा गेट टुगेदर कर रहे हैं, अगर आप ऐसी चीज़ें करेंगे ना तो मुझे लगता है कि बहुत ही मज़ा आता है और लोगों को भी हमारी ये चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। तो प्लीज़ आप हमारी ये जो हमने प्याज बनाई है इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो। बस गाइस हमारी प्याज रेडी है। बस आप इसे एक से दो दिन के लिए रख दीजिए और उसके बाद इनका जो कलर है वो बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। Thank you so much guys, thank you.